नमस्ते। आज हम एक व्यंग्य रचना पढ़ने जा रहे हैं। इसका शीर्षक है, मैं नर्क से बोल रहा हूँ। नर्क, जिसे हम इंग्लिश में हेल कहते हैं। हरिशंकर परसाई जी इसके लेखक हैं। हरिशंकर परसाई जी को कौन नहीं जानता। हिंदी साहित्य में एक प्रतिष्ठित व्यंग्यकार के रूप में जाने जाते हैं। हिंदी साहित्य में हास्य व्यंग्य विधा को एक नया रूप और एक नया आयाम इन्होंने दिया। इनका जन्म 22 अगस्त 1924 को मध्य प्रदेश के होशंगाबाद जिले के जमाने गांव में हुआ था। इनकी प्रारंभिक शिक्षा सुचारू रूप से नहीं हो सकी और इनका प्रारंभिक जीवन काफ़ी संघर्षपूर्ण रहा। पिता बीमार रहते थे, जिसके कारण परिवार की आजीविका के लिए इन्हें नौकरी करनी पड़ी। फिर बाद में इन्होंने नागपुर विश्वविद्यालय से हिंदी में एमए किया और उसके बाद फिर अध्यापक के रूप में कई जगह काम किया। कुछ समय बाद नौकरी छोड़कर स्वतंत्र लेखन को अपना लिया। जबलपुर में रहते हुए इन्होंने वसुधा नाम की एक साहित्यिक पत्रिका का प्रकाशन और संपादन शुरू किया, लेकिन उसमें इनको आर्थिक हानि हुई और प्रकाशन बंद हो गया। इनकी रचनाओं में अगर हम देखें तो इनके कहानी संग्रह हंसते हैं रोते हैं, दूसरा जैसे उनके दिन फिरे, रानी नागफनी की कहानी और दूसरा उपन्यास है तट की खोज। ये दोनों उनके उपन्यास हैं। इसके अतिरिक्त उनके निबंध संग्रह इस प्रकार हैं। तब की बात और थी, भूत के पांव पीछे, बेईमानी की परत, पगडंडियों का जमाना, शिकायत मुझे भी है, निठल्ले की डायरी। और उनके कुछ उल्लेखनीय व्यंग्य लेख इस प्रकार हैं। वैष्णव को फिसलन, तिरछी रेखाएं, ठिठुरता हुआ गणतंत्र, विकलांग श्रद्धा का दौर, प्रेमचंद के फटे जूते, माटी कहे कुमार से, भेड़ और भेड़िए, आवारा भीड़ के खतरे आदि आदि आदि। इनकी भाषा बहुत ही सहज होती है और सरल होती है और हास्य व्यंग का पुट होता है। समाज की विसंगतियों और कुरीतियों पर हास्य व्यंग के माध्यम से इन्होंने चुटीले प्रहार अपनी रचनाओं में किए हैं। यही इनकी विशेषता है। इनकी मृत्यु 10 अगस्त उन्नीस सौ पचानबे में हुई। पाठ मैं नर्क से बोल रहा हूँ, लेखक हरिशंकर परसाई और इसका वाचन मैं अल्पना वर्मा कर रही हूँ। यह एक व्यंग्य रचना है और एक मृत व्यक्ति जो भूख से मारा गया है, गरीब निर्धन व्यक्ति, उसकी आत्मा नर्क से कुछ बातें कह रही है और उन बातों के माध्यम से इस समाज पर उन्होंने व्यंग्य किया है और जो समाज की विसंगतियां हैं उनको हमारे सामने प्रस्तुत किया है। तो पाठ शुरू करते हैं। हे पत्थर पूजने वालों, तुम्हें जिंदा आदमी की बात सुनने का अभ्यास नहीं है, इसलिए मैं मरकर बोल रहा हूं।
मतलब उसकी जिंदा रहते उसकी बात किसी ने नहीं सुनी, इसलिए आज उसे मरकर एक मृत व्यक्ति के रूप में अपनी बात को कहना पड़ रहा है। ये सब प्रतीक के रूप में है। हे पत्थर पूजने वालों, तुम्हें जिंदा आदमी की बात सुनने का अभ्यास नहीं, इसलिए मैं मरकर बोल रहा हूँ। जीवित अवस्था में तुम जिसकी ओर आंख उठाकर भी नहीं देखते थे, उसकी सड़ी लाश के पीछे जुलूस बनाकर चलते हो। जिंदगी भर तुम जिससे नफरत करते रहे उसकी कब्र पर चिराग चलाने जाते हो। मरते वक्त जिसे तुमने चुल्लू भर पानी नहीं दिया, उसकी हड्डियों को गंगा जी ले जाते हो। अरे तुम जीवन का तिरस्कार और मरण का सत्कार करते हो, इसलिए मैं मरकर बोल रहा हूं, मैं नर्क से बोल रहा हूं। मगर मुझे क्या पड़ी थी कि जिंदगी भर बेजुबान रहकर अब यहाँ नर्क के कोने से बोलता। पर यहाँ मैंने एक ऐसी बात सुनी कि मुझे भागे की मौत को लेकर तुम्हारे यहाँ के बड़े बड़े लोगों में चकचक हो गई है, यानी बहस हो गई है। मैंने सुना कि तुम्हारे यहाँ के मंत्री ने संसद में कहा, संसद में कहा कि मेरी मौत भूख से नहीं हुई, मैंने आत्महत्या कर ली थी। अरे मैं मारा जाऊं और खुद ही मौत का जिम्मेदार भी ठहराया जाऊं, भूख से मरूं और भूख को मेरे मरने का श्रेय ना मिले, अन्न अन्न की पुकार करता मर जाऊं और मेरे मरने के कारण में भी अन्न का नाम ना आए। लेकिन खैर, मैं यह सब भी बर्दाश्त कर लेता, सहन कर लेता। जिंदगी भर तिरस्कार का स्वाद लेते लेते सहानुभूति मुझे उसी प्रकार अरुचिकर हो गई थी जिस प्रकार शहर के रहने वालों को देहात का शुद्ध घी, जैसे गांव देहात की चीजें शहर वालों को पसंद नहीं आती, इसी तरह मैं भी अब कोई सहानुभूति दिखाता था तो मुझे पसंद नहीं था, उसमें अरुचि थी, और तिरस्कार कोई करता है करता रहे। तो ये एक निर्धन और जो गरीब भूख से मर गया व्यक्ति है उसके शब्द हैं। लेकिन आज ही एक और घटना यहाँ इस लोक में घट गई, नरक लोक में। हुआ यह है कि स्वर्ग और नरक को जो दीवार अलग करती है उसकी सेंध में से आज सवेरे मेरे कुत्ते ने मुझे देखा और कुरकुर करके प्यार जताने लगा, और मेरे आश्चर्य और शोभ का ठिकाना ना रहा कि मैं यहाँ नरक में और मेरा कुत्ता उस स्वर्ग में। यह कुत्ता मेरा बड़ा प्यारा कुत्ता, युधिष्ठिर के कुत्ते से अधिक प्यारा कुत्ता।
जब से मेरी स्त्री एक धनी के साथ भाग गई थी, तभी से यह कुत्ता मेरा संगी रहा। ऐसा कि मरा भी साथ ही। कभी मुझे छोड़ा नहीं इसने। बगल का सेठ इसे पालना चाहता था। सेठानी तो इसे बहुत प्यार करती थी, पर यह मुझे छोड़कर नहीं गया, लुभाया नहीं, उनके लालच में नहीं आया। कहने का अर्थ है कि जानवर भी इंसानों से अधिक स्वामी भक्त होते हैं। उसकी पत्नी तो उसे छोड़ के चली गई, लेकिन एक कुत्ते ने उसका, उसकी मृत्यु तक साथ दिया। सो मुझे सुख ही हुआ कि स्वर्ग में आनंद से है। मुझे खुशी हुई कि वह कुत्ता स्वर्ग में आनंद से है, पर मेरे अपने प्रति किए गए अन्याय को भुलाया नहीं जा सकता। और भाई, यह तुम्हारा मृत्यु लोक तो है नहीं कि जहाँ फरियाद ना सुनी जाती हो। तो एक और व्यंग यहाँ कहा है, किया है, मृत्यु लोक कहते हैं धरती को, तो धरती पर है कि किसी की फरियाद नहीं सुनी जाती, लेकिन यह तो मृत्यु जहाँ पे नरक और स्वर्ग, ये तो यमराज के अधीन है, धर्मराज कहलाते हैं यमराज, तो वहाँ किसी की फरियाद ना सुनी जाए ऐसा नहीं हो सकता। यही बात ये गरीब कह रहा है। जहाँ फरियादी को ही दंड दिया जाता है, जहाँ लाल फीते कारण आग लगने के साल भर बाद बुझाने का ऑर्डर आता है। कहने का मतलब है वहाँ इतना भ्रष्टाचार है हर जगह कि कोई बात सुनी नहीं जाती और गरीबों की फरियाद तो सुनी ही नहीं जाती। यहाँ तो फरियाद तुरंत सुनी जाती है। सो मैं भी भगवान के पास गया और प्रार्थना की, हे भगवान, पृथ्वी पर अन्याय भोगकर इस आशा से मैं यहाँ आया कि न्याय मिलेगा, पर यह क्या, मेरा कुत्ता तो स्वर्ग में और मैं नरक में। जीवन भर मैंने कोई बुरा काम नहीं किया, भूख से मर गया, चोरी नहीं की, किसी के आगे हाथ नहीं फैलाया, और कुत्ता जैसा कुत्ता होता है वैसा ही तो था। कई बार आपका भोग खाते पिटा ही है, मतलब मंदिर में ये कुत्ता भगवान को दिया हुआ भोग खा रहा था तो वहां इसकी पिटाई भी हुई, और फिर भी आपने इसे स्वर्ग में रख दिया। और मैं तो भूख से बिलबिलाता रहा, लेकिन मैंने भीख भी नहीं मांगी, चोरी भी नहीं की, और मुझे नरक में। तो यही प्रश्न कर रहा है वह व्यक्ति। अब भगवान ने एक बड़ी बही यानी एक बड़ा दफ्तर जो रजिस्टर होता है उसको देखकर कहा कि इसमें लिखा है कि तुमने आत्महत्या की। मैंने कहा नहीं महाराज, मैं भूख से मारा गया हूँ, मैंने कोई आत्महत्या नहीं की। पर वे बोले नहीं नहीं, तुम झूठ बोलते हो, तुम्हारे देश के अन्न मंत्री ने लिखा कि तुमने आत्महत्या की और तुम्हारे शरीर के पोस्टमार्टम से यह बात सिद्ध हुई है। और भगवान आसमान से गिरते गिरते बचे। जब मैंने कहा कि महाराज यह रिपोर्ट झूठ है, मेरा पोस्टमार्टम हुआ ही नहीं, अरे मैं तो जला दिया गया था। इसके दस दिन बाद संसद में प्रश्नोत्तर हुए तो क्या मेरी राख का पोस्टमार्टम हुआ? और तब मैंने उन्हें पूरा हाल सुनाया। लो तुम भी सुन लो, तुम नहीं जानते कि मैं कहाँ जिया, कहाँ रहा, कहाँ मरा। दुनिया इतनी बड़ी है कि कोई किसी का हिसाब नहीं रखता। और तुम क्या जानो कि जब मेरी सांस चलती थी तब भी मैं जिंदा था।
और इस अर्थ में जीवित था कि मैं रोज मृत्यु को टालता जाता था। वास्तव में तो मैं जन्म के बाद एक क्षण ही जीवित रहा और दूसरे क्षण से मेरी मौत हो गई थी, शुरू हो गई थी, मौत शुरू हो जाना। जो व्यक्ति अभावों में जीता है वह तो हर दिन मरता है। यही बात यहाँ कहने का प्रयास किया जा रहा है। आगे वे कहते हैं, तो बाजार की उस अट्टालिका को तो जानते ही हो, उसी के पीछे एक ओर से पखाना साफ करने का दरवाजा है और दूसरी ओर दरवाजे के सहारे मेरी छपरी। अट्टालिका का मालिक मेरी छपरी को तोड़कर यहाँ भी अपना पखाना, पखाना जो लेवेट्री शौचालय बनाना चाहता था। अगर मैं मर ना जाता तो गरीब आदमी की झोपड़ी पर अमीर के पाखाने की विजय भी इन आंखों से देखता। अब तो तुम मेरे स्थान को जान ही गए होंगे। आदमी से अधिक तो तुम अट्टालिका को पहचानते हो। अट्टालिका यानी बड़ी बड़ी गगनचुंबी इमारतें, उनके सहारे आदमी को जानना तो तुम्हें खूब आता है। बस यहीं झोपड़ी में रहा मैं। मेरे आसपास अन्न ही अन्न था। दीवार के पार से जो चूहे आते वे दिन प्रतिदिन मोटा मोटे होते जाते थे और दो रोज तक तो वे इसलिए नहीं आए कि निकलने का मार्ग बनाते रहे। पर मैं फिर भी भूखा रहा, बेकार था, कोई रोजगार नहीं था, अनाज दस रुपए सेर था, इससे तो मेरे लिए मौत सस्ती थी। आखिर मेरी मौत भी आई। जिस दिन आई उस दिन अट्टालिका के उस पार वाले रईस के लड़के की शादी थी। बड़ा अमीर था, सारा गांव जानता था कि उसके पास हजारों बोरे अन्न है, पर कोई कुछ नहीं कहता था, पुलिस उसकी रक्षा करती थी। और उस दिन मेरी मौत धीरे धीरे काला पंजा बढ़ाती हुई मेरी ओर आई। मेरे पेट में ऐंठ आई, आंखें धुंधली पड़ी, दीवाल के उस पार पकवानों के सुगंध आ रही थी। यही संतोष रहा कि पकवानों के बीच मेरी मौत हुई। मौत के जरा पहले मेरा प्यारा कुत्ता बरबस दीवाल के उस पार घुस गया और पकवान खा गया। मालिक ने उसे खींचकर एक डंडा मारा और कराहता हुआ वह मेरे पास आकर पड़ गया। चीखता रहा, चीखता रहा। मेरे भी प्राण निकल रहे थे, पर मुझे उस जानवर के सामने चीखने में लज्जा आई। इधर मेरे पेट में आखिरी ऐंठ आई और पंछी ने पिंजरा खाली किया, अर्थात उसकी आत्मा शरीर से निकल गई। इधर मेरे कुत्ते का भी दम टूटा, यानी उसकी भी मौत हो गई। डंडे की चोट बड़े मर्म की थी। दोनों मरे, एक साथ मरे। फर्क इतना था कि वह खाकर मरा और मैं बिना खाए। उधर बारात उठी, इधर चांडालों ने टीन की गाड़ी में मुझे पटक कर घसीटा। यानी सड़क के उस ओर से अमीर के लड़के की बारात जा रही थी, इधर से मेरी यह सरकारी अर्थी। सरकार ने भोजन का प्रबंध नहीं किया था, पर मरने वाले की लाशों को दफनाने का इंतजाम बहुत अच्छा किया था। उधर बारात के पीछे मंगल गान हो रहा था, मेरी लाश के पीछे एक भी रोने वाला नहीं था। ऐसी सफाई से मरा कि किसी को कष्ट ना हुआ, कुत्ते तक को नहीं। बारात पहुंच गई थी, गोले छूट रहे थे। इधर अपर्याप्त लकड़ी में मेरी हड्डियां चटचटा रही थीं। ऐसा मरा और मरकर यहां जब आया तो मुझे कुछ दुख नहीं हुआ, लेकिन जब नरक में भेज दिया गया तब मुझे इस बात का दुख हो रहा है। यह कहना चाहता है मैंने प्रतिवाद करना सीखा ही नहीं था और यह स्थान भी उससे ज्यादा खराब नहीं था जहां मैं जिंदगी भर रह चुका था। कहानी भगवान ने सुनी, बोले तुम भूख से मरे ना, फिर भी तुम नरक में ही रहोगे और यह कुत्ता स्वर्ग में रहेगा और यह तुम्हारे बगल का कमरा उस झूठे मंत्री के लिए खाली करना होगा। मैंने पकड़, पैर पकड़ लिए, बोला भगवान यह कैसा न्याय है? वे बोले मूर्ख कायर, तू कुत्ते से भी हीन है। बेचारा कुत्ता दीवाल को लांघ कर घुस गया और खाना खा आया, और तू आदमी कहलाने वाला हाय हाय करके मर गया। तू दीवार लांघ नहीं सकता था, दीवाल तोड़ नहीं सकता था। लेकिन भगवान, मैंने कहा, यह वह दीवार कैसे तोड़ता, कैसे लांघता, क्या वह पाप ना होता? भगवान ने क्रोध से कहा, पाप पुण्य के झमेले में पड़ने वाले कायर, वह दीवार क्या मेरी बनाई हुई है? तमाम दीवालें आदमी ने खड़ी की हैं और तू उन्हें तोड़ने में पाप पुण्य देखता है? मूर्ख, तेरा कुत्ता तुझसे ज्यादा समझदार है। वह घुस गया, खाया और डंडे की मार से मरकर यहां आ गया। उसमें मनुष्यत्व है, तुझमें पशुत्व भी नहीं। मैंने तुम्हें बुद्धि दी है, हाथ पैर दिए हैं, काम करने की शक्ति दी है, और तू अकर्मण्य, बुजदिल, कीड़े जैसा मर गया। मनुष्य ने मुझे बहुत निराश किया। अब मैं कुत्ते ही कुत्ते निर्माण करने का विचार कर रहा हूं। तुम जैसे अकर्मण्य, कायर, भीरू, मूर्ख को नरक नहीं तो क्या इंद्रासन मिलेगा? मैं नरक में ढकेल दिया गया और इस कोने से तुमसे कह रहा हूं कि हे मेरे देशवासियों, मेरी जैसी मौत ना मरना, मेरे कुत्ते की तरह मरना। तो यहाँ परसाई जी ने एक संदेश भी दिया है कि निम्न वर्ग जो अभावों में है, जो संघर्षों में अपना जीवन गुजारता है, उसे अपने जीवन में जो अन्याय हो रहे हैं उनके खिलाफ उसे आवाज़ उठानी चाहिए।